तो आज के इस टॉपिक में हम पढ़ने वाले हैं अबाउट cpu, जो अंडर हमारे आएगा computer hardware के अंडर पे, ठीक है। तो जब जनरली एक पीसी या कंप्यूटर की बात करें तो जनरली पीसी एंड कंप्यूटर में हमारे पास कुछ कंपोनेंट्स होते हैं, कुछ बेसिक कंपोनेंट होते हैं, लाइक ये हमारा मॉनिटर हो गया, ठीक है, कीबोर्ड है, केबल्स हैं जिनसे हमारा मॉनिटर एंड cpu को हम कनेक्ट करते हैं, ठीक है, माउस है, और cpu जिसके अंदर होता है, मदरबोर्ड जिसके अंदर होता है, सारे जो मेन फंक्शनल चीज़ें हैं जिसके अंदर होती है उसे हम कैबिनेट बोलते हैं, ठीक है। तो ये तो बात हुई हमारे कंप्यूटर की कि कंप्यूटर में कौन-कौन से हमारे पास कंपोनेंट होते हैं। अब जो बेसिक जो प्रोसेसिंग यूनिट होती है हमारी, ठीक है, तो यहाँ पे जो keyboard and mouse and monitor है ना, ये तीन चीज़ों को बोला जाता है इनपुट आउटपुट, ठीक है, इन्हें इनपुट आउटपुट फंक्शनैलिटी बोला जाता है। तो बेसिकली हम कंप्यूटर को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, ठीक है, let me take a pen. तो कंप्यूटर को हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। पहला पार्ट हमारा होता है इनपुट आउटपुट, है ना, based on the input output हम इसको डिवाइड कर सकते हैं। सेकंड हमारा पार्ट होता है बेस्ड ऑन द प्रोसेसिंग, हम इसको डिवाइड कर सकते हैं। तो based on the input output, तो पहली जो इनपुट वाली जो चीज होगी वो हमारी कहलाएगी कीबोर्ड एंड सेकंड वन कहलाएगी माउस, है ना। कीबोर्ड, माउस, एलेक्सा, जो भी आप लेटेस्ट टेक्नोलॉजी में यूज कर पाएँ, जो भी आप यूज कर पाएँ अपने कैबिनेट में, वो वाली जितनी भी चीज़ों से आप इनपुट दे पाते हैं वो सारी की सारी चीज़ें आपकी एज ए इनपुट आ पाती है। मतलब वहाँ से आप cpu में या फिर कैबिनेट में उस चीज़ को कनेक्ट करके अगर आपको काम करवाना है अपने कंप्यूटर से, तो वो सारी चीज़ें आपकी आती है इनपुट के अंदर, है ना। और जो मॉनिटर में जो भी चीज़ें शो होती है हमारी,
सर cpu और माउस के सर cpu और माउस के अलावा कीबोर्ड भी इनपुट में होगा ना?
देखो cpu, cpu इनपुट में नहीं है, ठीक है। कीबोर्ड, माउस, आपके एलेक्सा, है ना, इंटेलिजेंस जिसे वॉइस कमांड आप दे पाए, और भी यूएसबी हो गई आपकी, फ़ोन हो गया आपका, फ़ोन से केबल कनेक्ट करते हो, इनपुट के तौर पे जाता है वो सारी चीज़ें, और ऐसी बहुत सारी चीज़ें होगी जो इनपुट के तौर पे जाएगी, ठीक है।
Yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes sir.
बट आउटपुट आपका, आउटपुट आपका यहाँ पे स्क्रीन में शो होगा, ठीक है, मॉनिटर में शो होगा, या फिर आपको सुनाई देगा, ठीक है, या फिर कोई ऐसा काम हो जाएगा जिसकी आपने अपेक्षा की हो उस, उस काम को कराते टाइम, ठीक है।
Okay sir.
तो ये चीज़ें आपकी इनपुट आउटपुट में आ जाएगी। बात करें सेकंड पार्ट की, तो सेकंड पार्ट में ऑल दी चीज प्रोसेसिंग में काम आएगी कि जो आपने इनपुट दिया है, इनपुट एंड आउटपुट के बीच में, है ना, मान लो ये इनपुट है, ठीक है, This input this output okay तो इनपुट एंड आउटपुट के बीच में जो भी चीज़ें हो रही है, वो सारी की सारी चीज़ें हमारी आती है अंडर दी कैबिनेट है ना? वो सारी चीज़ें हमारी कैबिनेट के अंदर परफॉर्म होती है। तो कैबिनेट को हम प्रोसेसिंग यूनिट बोल सकते हैं और जो हमारा मॉनिटर है, कीबोर्ड है, माउस है है ना? और और भी जो सारी चीज़ें जो इनपुट आउटपुट में यूज़ होती है, इसे हम इनपुट आउटपुट यूनिट बोल सकते हैं। ठीक है? तो इस तरीके से हम एक कंप्यूटर को डिवाइड करते हैं। Now moving on की कैबिनेट के अंदर क्या क्या चीज़ें होती है। ठीक है? अभी तो हमने यहाँ पे देख लिया कि जो इनपुट आउटपुट चीज़ें वो क्या क्या है, बेसिक चीज़ें जो क्या क्या है, एडिशनल में आप बहुत सारी चीज़ें ऐड कर सकते हो, ठीक है? बट कैबिनेट के अंदर क्या क्या चीज़ें होती है, तो जब हम बात करें कैबिनेट के अंदर चीज़ों की, तो कैबिनेट के अंदर हमारा होता है power supply, okay, power supply होता है, फैन कूलिंग होता है, रैम होती है, एसडीडी होती है, एसएसडी होती है, एनवीएमई हम लगा सकते हैं। अभी लेटेस्ट लेटेस्ट मदरबोर्ड में हम एनवीएमई भी लगा सकते हैं, जो लैपटॉप में लगती है वो हम सेम कंप्यूटर में भी लगा सकते हैं, ठीक है। cpu हो गया आपका, मदरबोर्ड हो गया, है ना, और gpu हो गया। तो आज की जो हमारी क्लास बेस्ड ऑन पूरी gpu के ऊपर है कि gpu कैसे वर्क करता है और क्या-क्या चीजें उसमें होती है, ठीक है। तो ये तो बात हुई हमारे पार्ट्स की। अब हमारे मन में बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं कि भाई gpu क्या है, gpu का हमारे कंप्यूटर में क्या इंपॉर्टेंट रोल है, है ना, डिफरेंस क्या है cpu एंड gpu के बीच में, gpu की वर्किंग क्या है, क्या ऐसे एडिशनल फीचर हैं gpu में जो उसे cpu से डिफरेंट बनाते हैं, ठीक है। तो हम इन सारे क्वेश्चंस के आंसर इस पर्टिकुलरली सेशंस में कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो बात करते हैं व्हाट इज gpu, कि gpu क्या है। तो gpu क्या है, एक स्पेशलाइज्ड, ठीक है, gpu हमारा स्पेशलाइज्ड इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है, है ना, स्पेशलाइज्ड इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है जो किस लिए डिजाइन किया गया है, जो एक्सेलरेट एक्सेलरेट करता है, मतलब बढ़ाता है, है ना, जो एक्सेलरेट करता है आपकी ग्राफिक्स रेंडरिंग, ग्राफिक्स रेंडरिंग और इमेज प्रोसेसिंग को एक्सेलरेट करता है। इसका मतलब ये हुआ कि जो काम हमारा cpu नहीं कर पाता, जिस काम को करने की कैपेसिटी हमारे cpu के पास नहीं होती, वो काम हमारा gpu कर पाता है, ठीक है, वो काम हमारा gpu करता है, ठीक है। तो यहाँ पे दो नए टर्म आए हैं हमारे, ग्राफिक्स रेंडरिंग और इमेज प्रोसेसिंग। तो चलिए जानते हैं कि ग्राफिक्स रेंडरिंग और इमेज प्रोसेसिंग क्या होता है, ठीक है। तो जो ग्राफिक्स रेंडरिंग है है ना। ग्राफिक्स रेंडरिंग है, वो है विजुअलाइजेशन ऑफ इमेज, है ना, विजुअलाइजेशन ऑफ इमेज और video on the computer screen. मतलब मॉनिटर के ऊपर, मॉनिटर के ऊपर आपका किसी भी इमेज या वीडियो का विजुअलाइजेशन, वो चाहे थ्री डी फॉर्म में हो या टू डी फॉर्म में हो, थ्री डायमेंशनल फॉर्म में हो या फिर टू डायमेंशनल फॉर्म में हो, उसे बेहतर बनाना, ठीक है, उसे बेहतर बनाना हमारा कहलाता है ग्राफिक्स रेंडरिंग, और वो काम आपका करता है gpu, ठीक है। इसके बाद आती है आपकी image processing. So image processing एक ऐसी टेक्निक है, इमेज प्रोसेसिंग एक ऐसी टेक्निक है जिसमें हम क्या करते हैं, किसी भी इमेज से, किसी भी इमेज से जितनी भी मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन होती है, है ना, जितनी भी मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन होती है उसे हम एक्सट्रैक्ट करते हैं, उसे एक्सट्रैक्ट करके हम कहीं पर सेव करते हैं, है ना। मान लो अगर कोई आपके पास इमेज है या फिर किसी की डिग्री है, है ना, जैसे ट्वेल्थ की आपकी मार्कशीट है मान लो, तो ट्वेल्थ की मार्कशीट में क्या क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है, आपका रोल नंबर, आपके मार्क्स, आपके माता पिता का नाम, आपकी डेट ऑफ बर्थ, है ना, और किस डेट में आपको वो डिग्री मिली है और कब वो डिग्री स्टार्ट हुई थी और किस यूनिवर्सिटी से आपने वो डिग्री की है, तो वो सारी की सारी जो इन्फॉर्मेशन है उसको एक्सट्रैक्ट करके किसी भी टीएक्सटी फॉर्म में उसे सेव कर पाते हैं, तो उसे हम बोलते हैं इमेज प्रोसेसिंग, ठीक है। अब बात करते हैं कि ग्राफिक्स कार्ड कैसे वर्क करता है, है ना। तो ग्राफिक्स, तो उससे पहले हम ये जानते हैं कि ग्राफिक्स कार्ड बनाया क्यों गया है, ठीक है, ग्राफिक्स कार्ड बनाया क्यों गया है। तो पहली चीज है ग्राफिक्स रेंडरिंग। ग्राफिक्स रेंडरिंग से, ग्राफिक्स रेंडरिंग से पर्पस है वो जो थ्री डी, जो two D three D view है इमेज का, ठीक है, two D and three D view है इमेज का, उसे बेहतर बनाना, ठीक है, पहला पर्पस हमारा ये हो गया। दूसरा पर्पस है आपका इमेज प्रोसेसिंग, है ना। इमेज प्रोसेसिंग में हम क्या करते हैं, ए आई या एम एल का यूज करते हैं। तो ए आई और एम एल को चलाने के लिए, है ना, जब अगर आप किसी मशीन के अंदर किसी मशीन को चलाओगे तो क्या वो पॉसिबल है कि आप नॉर्मल कमांड या फिर नॉर्मल सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन आपके पास है और उस नॉर्मल सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन से वो चीज़ें कर पाओ? नहीं ना। तो इसलिए हमें यहाँ पे ग्राफिक्स कार्ड की जरूरत होती है।
सर ये एआई और एमएल का मतलब क्या होता है?
Artificial intelligence and machine learning, जो अभी बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चल रहा है ना।
Yes sir, thank you. Thank you sir.
इसके बाद बात करते हैं कंप्यूटर गेमिंग एंड डिजाइनिंग की। तो गेमिंग के लिए अगर आपको गेमिंग करनी है अपने लैपटॉप में या फिर कंप्यूटर में, तो आपको एक स्पेशलाइज्ड सॉफ्टवेयर की जरूरत होती है जिसे gpu बोलते हैं, है ना। इसके बिना अगर आप गेमिंग करोगे तो आपका जो कंप्यूटर है उसकी सर्विस बहुत कम हो जाएगी, और बहुत सारे तो ऐसे गेम हैं जिन्हें आप नॉर्मल कंप्यूटर पे खेल ही नहीं पाते हो, है ना, बहुत ज़्यादा लेग करने लगते हैं। तो उसी वो लेग के परफॉर्मेंस को बेहतर बनाता है हमारा gpu, ठीक है। साइंटिफिक सिमुलेशन, साइंटिफिक सिमुलेशन का मतलब है
सर सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर?
सॉरी
आप आप सॉफ्टवेयर बोले थे सॉफ्टवेयर या hardware GPU?
GPU is a hardware hardware है जो सॉफ्टवेयर को चलाने में मदद करता है।
hardware है।
जो हाँ जो हाई क्वालिटी वाले जो सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर होते हैं हमारे पास, उन सॉफ्टवेयर को चलाने में हेल्प करता है हमारी, है ना?
सहायक होता है। Yes sir thank you. Sir sir game like G T A five B G M I PUBG ये सारे।
हाँ हाँ पबजी है जो खेलते थे हम लोग पहले, है ना? वो सारी चीज़ों को चलाने में हेल्पफुल होता है, ठीक है।
Yes sir yes
अब बात करते हैं साइंटिफिक सिमुलेशन। तो आप लोगों ने बहुत सारी Youtube वीडियोस में देखा होगा कि वो किसी भी चीज़ को एक्सप्लेन करते हैं तो पूरा थ्री डी व्यू में एक्सप्लेन करते हैं। जैसे अगर एक ट्रेन दुर्घटना हुई थी बहुत दिनों पहले, तो ट्रेन दुर्घटना कैसे हुई थी उसका पूरा अच्छे तरीके से बताया था कि हाँ ये ट्रेन गई यहाँ से, तो इन्होंने यहाँ पे गेट नहीं खोला तो इससे फिर वो ट्रेन आपस में टकरा गई, ये सारी चीज़ें होती है ना।
sir sir three D एनिमेशन जैसे।
तो इस टाइप के वीडियो एडिटिंग जो हम करते हैं। हम्म बोलिए।
सर अ, जी- ये जो थ्री डी एनिमेशन होते हैं ना इन जैसे।
हम्म सॉरी,
ये ये जो थ्री डी एनिमेशन जैसे होते हैं ना ये जो ये, ये जो वीडियो बनाते हैं
हाँ हाँ
वैसे ही सर अ, ये इनके जो एमुलेटर आते हैं ना वैसे।
हाँ ठीक है। तो जब तो ऐसे कोई इमुलेटर आते हैं जो साइंटिफिक कैलकुलेशन में हमारे हेल्पफुल होते हैं, है ना, तो उन वो सॉफ्टवेयर को चलाने के लिए हमें gpu की ज़रूरत होती है, ठीक है। जैसे मशीन लर्निंग, वो मैंने यहाँ पे बताया आपको, मशीन लर्निंग के लिए हमें ज़रूरत होती है। बात करते हैं crypto currency crypto currency mining, है ना। तो जब आपको अगर क्रिप्टो करेंसी बनानी है तो क्रिप्टो करेंसी बनाने आप नॉर्मल कंप्यूटर पे नहीं बना सकते, उसके लिए हैवी सॉफ्टवेयर की ज़रूरत होती है, हैवी कोडिंग की ज़रूरत होती है, तो उसके लिए आपको gpu की ज़रूरत होगी, ठीक है। अब बात करते हैं कि gpu आपका वर्क कैसे करता है। तो gpu की वर्किंग जानने से पहले हम ये जानते हैं कि आपका cpu कैसे वर्क करता है, ठीक है।
और सर म- अब मुझे एक डाउट है सर सर ये क्रिप्टो करेंसी आखिर में है क्या?
Crypto currency is nothing but electronic money, है ना, जो नॉन ट्रेसेबल है और उसे बनाया जाता है, ठीक है। इसके बारे में क्या होता है, तो जो भी हम इनपुट यहाँ पे प्रोवाइड कराते हैं, जो भी इनपुट हम प्रोवाइड कराते हैं, जैसे आ, हमने कंप्यूटर को ये आदेश दिया कि भाई तू ऑन कर, हमारा क्रोम ऑन कर दे, है ना, क्रोम ऑन कर दे। तो जब जो हमने इंस्ट्रक्शन इसे दिया, कंप्यूटर को दिया, तो ये इंस्ट्रक्शन सबसे पहले आपका जाता है एएलयू के पास, है ना। एएलयू का मतलब है अरिथमेटिक लॉजिकल यूनिट, ठीक है, ये एएलयू इस इंस्ट्रक्शन को कंट्रोल यूनिट में सेंड करता है। ठीक है, ये कंट्रोल यूनिट यहाँ पे इस इंस्ट्रक्शन को सेंड करता है यहाँ पे कंट्रोल यूनिट पे। ये कंट्रोल यूनिट आपकी इस इंस्ट्रक्शन को मेन मेमोरी को प्रोवाइड कराती है, मतलब आपकी रैम। ठीक है, ये इंस्ट्रक्शन आपकी रैम को प्रोवाइड कराती है। ये रैम रिटर्न इस इंस्ट्रक्शन का जवाब आपकी कंट्रोल यूनिट को देता है। उसके बाद ये कंट्रोल यूनिट इसे एएलयू को प्रोवाइड कराता है। ठीक है, एएलयू को प्रोवाइड कराता है और एएलयू इसे अगर कोई चीज डिस्प्ले कराने की होगी तो उसे आउटपुट वाली जगह पे डिस्प्ले करा देगा, मॉनिटर पे डिस्प्ले कराएगा, या फिर साउंड सुनाने का होगा तो आउटपुट के तौर पे उसे साउंड सुना देगा, या फिर इस चीज को अगर रैम सॉरी रोम या फिर स्टोरेज डिवाइस में हमें सेव करना हो, है ना, अगर स्टोरेज डिवाइस में इसे सेव करना हो तो यहाँ पे स्टोरेज डिवाइस में वो सेव करवा देगा। तो जो बेसिक डिसीजन है, जो बेसिक डिसीजन होता है कि क्या करना है एक्चुअल में सभी की राय जानने के बाद, वो जो बेसिक डिसीजन है आपका एएलयू परफॉर्म करवाता है, है ना। जो कंट्रोल यूनिट है कि किसको कितना प्रिविलेजेस देना है और किसको किस टाइम पे याद करना है, वो चीज़ें की जो कंट्रोलिंग होती है वो आपकी कंट्रोल यूनिट हैंडल करती है, है ना। और दी करंट प्रोसेस में, करंट प्रोसेस में किसको कितनी वो देना है, इम्पोर्टेंस देना है, वो चीज़ें आपकी मेन मेमोरी डिसाइड करती है। ठीक है, तो इस तरीके से आपका cpu वर्क करता है। But moving on the gpu, तो gpu क्या करता है, जैसे हमने सिस्टम किसी सिस्टम इसको इनपुट दिया, ठीक है, इनपुट दिया, ये इनपुट आपका पहले जाएगा cpu, cpu के अंदर कहाँ जाएगा, एएलयू के पास जाएगा, है ना, एएलयू के पास जाएगा, ठीक है, एएलयू के पास गया, एएलयू से कहाँ जाएगा, एक कंट्रोल यूनिट में जाएगा, है ना, सीयू के पास जाएगा कंट्रोल यूनिट। ठीक है, अब एक कंट्रोल यूनिट इसे रैम के पास पहुंचाएगी, सिस्टम मेमोरी रैम के पास पहुंचाएगी। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, जो भी इंस्ट्रक्शन मान लो अगर मैंने यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया है मेरे कंप्यूटर को कि मुझे जी टी ए फाइव डाउनलोड करना है, ठीक है, जी टी ए फाइव डाउनलोड करना है, तो ये सबसे पहले आएगा ए एल यू के पास। अब ए एल यू चेक करेगा कि भाई मेरी उतनी कैपेसिटी है या नहीं कि मैं जी टी ए फाइव डाउनलोड करवा पाऊँ, है ना। तो वो पहले कैपेसिटी चेक करेगा, उसके बाद डिसाइड करेगा कि भाई इसे मैं कंट्रोल यूनिट के पास भेजूँ या ना भेजूँ। तो अब इसने यहाँ पे डिसाइड किया कि मेरी कैपेसिटी तो नहीं है, cpu, cpu ने डिसाइड कर लिया यहाँ पे, क्योंकि cpu के अंदर है ए एल यू, ठीक है, तो cpu ने यहाँ पे डिसाइड कर लिया कि भाई मेरी कैपेसिटी तो नहीं है ये काम करने की, तो ये cpu इसे देगा सिस्टम मेमोरी के पास, ठीक है, इस इंस्ट्रक्शन को देगा सिस्टम मेमोरी के पास, और सिस्टम मेमोरी जाएगी आपकी gpu मेमोरी के पास। सिस्टम मेमोरी इंस्ट्रक्शन देगी आपकी gpu मेमोरी को, ठीक है, gpu मेमोरी को इंस्ट्रक्शन जैसे ही मिलेगा, है ना, तो वो प्रोसेसिंग करना स्टार्ट कर देगी। तो gpu के अंदर खुद का पूरा का पूरा सेटअप होता है, है ना, खुद का सेटअप होता है। और जैसे ही उसे वो इंस्ट्रक्शन मिल जाएगा और फिर वो चेक करेगा मेरे अंदर कि भाई ये मेरे बस की है या नहीं, तो ऑब्वियस सी बात है कि उसके बस की तो होगी, है ना, तो वो फिर वहाँ पे डाउनलोड करवा, वो फिर वहाँ पे डाउनलोड कराएगा। और जो भी वो प्रोग्राम ओपन होगा नेक्स्ट टाइम, है ना, जब भी वो जी, मतलब मान लो जब भी ये जी टी ए फाइव ओपन होगा, जी टी ए फाइव ओपन होगा, तो अब यहाँ पे क्या है, कंप्यूटर ने सीख लिया है, है ना, कंप्यूटर ने यहाँ पे लर्न कर लिया है, ठीक है, कंप्यूटर ने यहाँ पे लर्न कर लिया है कि जब भी अगर जी टी ए फाइव का इंस्ट्रक्शन आया, जी टी ए फाइव का इंस्ट्रक्शन आया, तो ये इंस्ट्रक्शन को मुझे क्या करना है, मुझे पहले इससे देना है cpu के पास, cpu से जाएगा मेरी सिस्टम मेमोरी के पास, सिस्टम मेमोरी से जाएगा सीधे gpu के पास। तो जब भी मुझे ओपन करना होगा इसे, तो डायरेक्टली मेरा यहाँ पे gpu ऑन हो जाएगा प्रोसेसिंग करने के लिए, जी टी ए फाइव के लिए, और वो सारी चीज़ें मेरी यहाँ पे मॉनिटर में डिस्प्ले हो जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा gpu वर्क करता है। ठीक है, चलिए आइए जानते हैं कि यहाँ पे जो भी कॉम्प्लेक्स चीज है उसका कंप्यूटेशंस कैसे होता है। ठीक है, तो जो भी कॉम्प्लेक्स चीज है, जैसे उसे हम cpu के पास गई वो कॉम्प्लेक्स चीजें, उसके बाद यहाँ पे वो कर्नल से इंटरेक्ट करेगा, कर्नल से इंटरेक्ट करने के बाद फिर वो gpu से इंटरेक्ट करेगा, और gpu में वो चीजें क्या होगी, प्रोसेस होगी, है ना, जो भी कॉम्प्लेक्स चीजें हैं वो आपकी gpu में प्रोसेस होगी। ठीक है, gpu में प्रोसेस होगी। उसके बाद वो चीजें हैं नॉर्मल जो टास्क है, नॉर्मल टास्क परफॉर्म करने के लिए फिर से cpu के पास आएगी। ठीक है, क्योंकि gpu उस वक्त कोई और डिफिकल्ट टास्क परफॉर्म कर रहा होगा, तो नॉर्मल टास्क परफॉर्म करने के लिए वो आपकी cpu के पास आएगी, cpu आपका नॉर्मल टास्क परफॉर्म करेगा, फिर कोई कॉम्प्लेक्स टास्क अगर इसे मिला तो फिर से यहाँ पे gpu के पास सेंड करेगा, फिर gpu उस टास्क को परफॉर्म करेगा, और फिर उसके बाद जो उसका आउटपुट आएगा जो नॉर्मली cpu परफॉर्म कर सकता है ये उसे दे देगा। ठीक है, तो इस तरीके से gpu एंड cpu आपस में मिलके वर्क करते हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि how GPU is a different from CPU. GPU से cpu कैसे डिफरेंट है, भाई इनके अंदर अंतर क्या है। तो अभी तक तो हमने देखा कि वर्क की परफॉर्मेंस जो सबसे बड़ा अंतर है, अब वो वर्क का जो परफॉर्मेंस का जो अंतर है वो वहाँ पे आया कैसे, है ना, एग्जिस्ट कैसे करता है ऊपर चीजें, वो चीजें हम यहाँ पे देखते हैं। ठीक है, तो जनरली हम बात करें तो cpu आपका जो आपका प्रोसेसर है, जिसे cpu बोला जाता है, ठीक है, तो ये जो cpu आपका जनरली वर्क करता है इन रेम्स के साथ, है ना, इन रेम्स के साथ। तो यहाँ पे cpu के अंदर कोई ऐसी चीज नहीं होती, cpu की खुद की कोई रैम नहीं होती है, ये बाहर जाता है, इनसे कनेक्ट करता है, उसके बाद ये टास्क परफॉर्म करता है। बट अगर हम gpu को देखें तो ये है gpu का आपका इंटीरियर, ठीक है, इंटीरियर स्ट्रक्चर है आपका gpu का। तो gpu में यहाँ पे gpu के पास खुद की ग्राफिक्स आईसी होती है, ठीक है, graphics processing unit IC, IC means integrated circuit, ठीक है। अब इंटीग्रेटेड सर्किट का मतलब ये होता है कि ट्रांजिस्टर जहां पे हमारा डेटा सेव होता है, उन ट्रांजिस्टर को मल्टीपल कनेक्ट करने के बाद जो सर्किट हमारे पास रेडी होता है उसे इंटीग्रेटेड सर्किट बोलते हैं, ठीक है। ये आपकी वी रैम। तो यहाँ पे जो आपको रैम दिखाई दे रही है, इस रैम को हम बोलते हैं डी रैम, ठीक है, ये आपकी डी रैम है ना, ये लिखा हुआ है, ये आपकी डी रैम। बट यहाँ पे जो gpu के पास जो रैम होती है इसे बोलते हैं वी रैम। तो रैम बेसिकली दो टाइप की होती है, है ना, रैम आपकी बेसिकली दो टाइप की होती है, पहली होती है डी रैम और दूसरी होती है आपकी वी रैम। डी रैम का मतलब होता है डायनामिक रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है, डायनामिक रैंडम एक्सेस मेमोरी मतलब किसी भी टाइम पे डायनामिकली आप कोई भी काम वहां पे करवा सकते हो जो उसके बस का है, ठीक है। बट वी रैम का मतलब होता है वोलेटाइल रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है, वोलेटाइल रैंडम एक्सेस मेमोरी ये पर्टिकुलर टाइम पे, पर्टिकुलर टाइम पे मल्टीपल वर्क परफॉर्म कर सकता है, जिसके लिए अगर पर्टिकुलर किसी प्रोसेस के लिए मैंने इसे चार जीबी दे के रखा हुआ है, किसी प्रोसेस के लिए मैंने इसे चार जीबी दे के रखा हुआ है, ठीक है, और कोई सेकंड प्रोसेस आई उसके लिए फिर से मुझे चार जीबी की जरूरत है, है ना, तो उसके लिए मुझे अगर फिर से चार जीबी की जरूरत है और मान लो कोई थर्ड प्रोसेस आई जिसके लिए मुझे सिक्स जीबी की जरूरत है, ओके, और मेरे जो gpu है, gpu की कैपेसिटी मेरी है बारह जीबी, ठीक है, तो ये कैसे मैनेज करेगा, ये यहाँ पे ये देखेगा कि यहाँ इन तीनों में से, ठीक है, इन तीनों में से ऐसी कौन सी प्रोसेस है जिसे अभी मेमोरी की जरूरत नहीं है, है ना, जिसे अभी मेमोरी की जरूरत नहीं है, वो उसको कम मेमोरी प्रोवाइड कराएगा और उस मेमोरी को यहां से माइनस करके, यहां से माइनस करके थर्ड प्रोसेस में प्लस करेगा, ठीक है। इस प्रकार से ये मेमोरी का मैनेजमेंट करते हुए चलता है अपने आप में, ठीक है।
तो इसलिए इसे यहाँ पे gpu में हम वीरेम का यूज करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे gpu के अंदर आपको दिख रहा होगा वीआरएम, तो इस वीआरएम को बोलते हैं हम voltage regulator module. Voltage regulator module का आपके पूरे के पूरे कैबिनेट में बहुत बड़ा रोल है। तो वोल्टेज रेगुलेटर मॉड्यूल क्या करता है, जिस पार्ट को जितने वोल्टेज की, जितने वॉट ऑफ पावर की जरूरत होती है, है ना, जितने वॉट ऑफ पावर की जरूरत होती है उसे उतना पावर प्रोवाइड कराता है। और कभी अगर ओवर हीटिंग हो जाती है, कभी, वैसे तो होना नहीं है क्योंकि यहाँ पे हर एक सर्किट में हर एक जो चीज है इसके अंदर पे, उसके अंदर आपका वीआरएम लगा हुआ होता है, ठीक है। तो वैसी चीजें होना तो नहीं है, बट अगर कभी हो गया तो ये उसे मैनेज करते हुए चलता है, उसे मैनेज करता है कि अगर कभी ज़्यादा पावर आया तो उस टाइम के लिए या फिर कुछ ऐसे स्टेप से ले लेता है जिससे कि हमारा ये पूरा का पूरा सर्किट खराब नहीं होता है, ठीक है। तो हमारे जो तो हमारे कंप्यूटर में अगर मदरबोर्ड की अगर मैं बात करूं तो ये है आपका cpu और ये है आपकी रैम, ठीक है, और ये है आपका वीआरएम, यहाँ पे जो दिख रहा ये है आपकी वीआरएम और ये है आपका ट्रांसफार्मर, ओके। बट यहाँ पे gpu में, gpu में ये है आपकी रैम, ठीक है, ये है आपका gpu आईसी और ये है आपका VRM, okay, and these are the some types of transistor like that, okay. अब मेजर बात करते हैं कि gpu एंड cpu में जो प्रोसेसिंग पावर है, जो प्रोसेसिंग यूनिट का जो डिफरेंस है वो आया कहाँ से और वो आता कहाँ से है, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं, अगर मैं बात करूं सर्किट्स की, इंटीग्रेटेड सर्किट की, तो इंटीग्रेटेड सर्किट के cpu में ओनली टेन कोर्स है, ठीक है, cpu में ओनली टेन कोर्स है, बट gpu में उसकी इंटीग्रेटेड सर्किट की यहाँ पे 3854 कोर्स है। तो आप सोच सकते हो अगर, अगर मेरा cpu किसी वर्क को पाँच मिनट में करता है, ठीक है, किसी वर्क को पाँच मिनट में करता है, तो ये जो है gpu उस वर्क को 385, ठीक है, 385 मल्टीप्लाई बाई 5 इतने टाइम जल्दी कर देगा, ठीक है, और इतने टाइम कर सकता है, ठीक है, 385 मिनट मतलब उतने, उतने ज्यादा बार कर सकता है उस पर्टिकुलर टाइम पे जितना टाइम ये इसको ले रहा है, इस वर्क को करने में ले रहा है cpu, ठीक है।
बात करते हैं पावर कंजप्शन की तो gpu आपका वर्क करने के लिए 75 से 150 वॉट तक की पावर लेता है। ओके और वहीं के वहीं cpu आपका वर्क करने के लिए 35 वॉट से 95 वॉट तक की पावर लेता है। ठीक है तो ऑब्वियस ही बात है, जो हेवी परफॉर्म करेगा, जो हेवी पावर जो हेवी आपके टास्क परफॉर्म करेगा, उसका पावर कंजप्शन ज़्यादा होगा, जो लो जो लो टास्क परफॉर्म करेगा, उसका पावर कंजप्शन कम होगा। ठीक है, अब बात करते हैं कि क्या ऐसे एडिशनल फीचर हैं gpu में जो gpu को cpu से अलग और यूनिक बनाते हैं। ठीक है तो पहली जो चीज़ है हमारे पास वो है पैरेलल प्रोसेसिंग, है ना, पैरेलल प्रोसेसिंग। तो gpu भी आपका, सॉरी cpu भी आपका पैरेलल प्रोसेसिंग यूनिट करता है, वो डिपेंड करता है उसकी कोर्स में कि कितने कोर्स हैं आपके cpu में। बट gpu कॉम्प्लेक्स चीजों की भी यहाँ पे मल्टी थ्रेडिंग या फिर पैरेलल प्रोसेसिंग करता है यहाँ पे। ठीक है, जो आपके स्मॉलर एंड सब टास्क हैं उन्हें पैरेलल ही परफॉर्म कर लेता है। ठीक है, इसके बाद आता है आपका सेडर कोर्स। ठीक है, तो सेडर कोर्स सेडर कोर्स आपको हेल्प करता है प्रोग्रामेबल यूनिट में, है ना, प्रोग्रामेबल यूनिट में आपको हेल्प करता है जो जो आपकी जो ग्राफिक्स रेंडरिंग है, मतलब three D and two D, ठीक है, three D and two D जो व्यू है आपका, three D and two D view को अच्छा बनाने के लिए काम आता है। सॉरी, ठीक है, three D and two D view को और ज़्यादा अच्छे से दिखाने के लिए काम आता है आपका सेडर कोर्स, जो आपकी gpu के अंदर अवेलेबल होता है। ठीक है, इसके बाद आता है आपका C U D A and open C L। तो CUDA है आपका कंप्यूट यूनिफाइड डिवाइस आर्किटेक्चर। ठीक है, CUDA आपका यूज होता है डेवलपर्स के लिए, है ना, डेवलपर्स के लिए ये यूज होता है जब developers high level of programming कर रहे होते हैं या फिर high level of software create कर रहे होते हैं, उस टाइम पे ऐसे ग्राफिक्स कार्ड हमारे यूज किए जाते हैं। ठीक है, जो कंप्यूटर की प्रोसेसिंग पावर को कभी लेग होने नहीं देते हैं। ठीक है, इसके बाद आता है आपका टेंसर कोर्स। तो टेंसर कोर आपका मशीन लर्निंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के वर्कलोड को एक्सेलरेट करने के लिए यूज होता है, है ना। जो मशीन लर्निंग है, मशीन लर्निंग और एआई, मशीन लर्निंग और एआई का जो वर्कलोड होता है उसको एक्सेलरेट, मतलब उसको बेहतर तरीके से परफॉर्म करने के लिए ग्राफिक्स कार्ड में हम टेंसर कोर्स देते हैं। ठीक है, इसके बाद आपका आता है रे ट्रेसिंग।
जो रे ट्रेसिंग है, रे ट्रेसिंग आप, आपका जो टेक्निक जो सिमुलेशन है, जो मैंने जो आपकी बात की थी कि साइंटिफिक सिमुलेशंस, साइंटिफिक सिमुलेशंस हैं जो बहुत ज़्यादा रियलिस्टिक्स लगते हैं, उस साइंटिफिक सिमुलेशंस को हैंडल करने के लिए आपका यहाँ पे रे ट्रेसिंग ग्राफिक्स कार्ड में इनबिल्ट आता है, ठीक है। उसके बाद वीडियो इनकोडिंग एंड डिकोडिंग, मतलब आपकी वीडियो एडिटिंग वगैरह के लिए यहाँ पे ये चीज़ें आपकी ग्राफिक्स कार्ड के अंदर आती है, ठीक है, ठीक है। जो आपकी मल्टीमीडिया परफॉर्मेंस और मल्टीमीडिया व्यू को, मल्टीमीडिया व्यू को इम्प्रूव करती है, ठीक है। इसके बाद करते हैं, इसके बाद बात करते हैं इंटीरियर ऑफ gpu, कि gpu अंदर से कैसे दिखाई देता है, सारा का सारा क्या क्या चीजें gpu के अंदर होती है और दिखाई कैसा देता है, ठीक है। तो जनरल तौर पे जो gpu है, gpu को आपके कंप्यूटर का सेकंड ब्रेन कहा जाता है, ठीक है, इसे सेकंड ब्रेन कहा जाता है, ठीक है। भलाई से इसकी जो प्रोसेसिंग है cpu से ज्यादा है, बट ये सेकंड ब्रेन कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये सारी चीजें तो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी। ये वाला जो पार्ट है आपका, ये वाला पार्ट आपका कहलाता है वी रैम, है ना। ये आपका gpu आईसी मतलब graphical processing unit integrated chip, जो, और ये है आपका वीआरएम मतलब वोल्टेज रेगुलेटर मॉड्यूल, ठीक है। एक चीज मैं यहाँ पे बताना चाहूंगा, जो हम बोलते हैं कि चार जीबी ग्राफिक्स कार्ड है मेरा, आठ जीबी ग्राफिक्स कार्ड है, है ना, सिक्सटीन जीबी ग्राफिक्स कार्ड है, वो ग्राफिक्स कार्ड का जो साइज है, मतलब चार जीबी, आठ जीबी, सोलह जीबी, वो इन वी आर एम पे डिपेंड करता है। जितनी ज़्यादा वी आर एम के सर्किट आपके gpu में ज़्यादा होंगे, उतना ज़्यादा आपका यहाँ पे ग्राफिक्स कार्ड का साइज होगा। और ये जो है आपकी gpu आईसी, ये gpu आईसी आपकी प्रोसेसिंग यूनिट है, ये आपकी स्पीड डिसाइड करती है कि आपके gpu की स्पीड कितनी होगी, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है कि जितनी ज़्यादा यहाँ पे प्रोसेसिंग होगी, मतलब जितना ज़्यादा ये वर्कलोड, जितना ज़्यादा हेवी वर्कलोड ये करेगा, उतनी ज़्यादा हीट जनरेट होगी, क्योंकि पावर कंजप्शन भी ऑब्वियसली इसका ज़्यादा है। तो उस हीट को निकालने के लिए, पर्टिकुलरली gpu से हीट को निकालने के लिए हम यहाँ पे कूलिंग फैन का यूज़ करते हैं। तो उस कूलिंग फैन का स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से बनाया हुआ होता है कि वो एक साइड से यहाँ पे आपकी ठंडी हवाओं को, मतलब जो बाहर की वातावरण में अवेलेबल है एयर्स है, उनको लेता है और उनको अंदर करता है, यहाँ पे उनको अंदर इंसाइट करता है, ठीक है, इंजेक्ट करता है gpu के अंदर। अब उन हवाओं के इंजेक्ट होने से यहाँ पे प्रेशर बनता है और यहाँ पे जो गर्म हवाएं रिलीज हो रही होती है वो gpu आईसी के आईसी के कारण वो गर्म हवाएं आपकी यहाँ से बाहर निकलती है, ठीक है। तो इस टाइप से इसका कुछ मॉड्यूलेशन बनाया गया है।
यहाँ पे gpu में आपके पास जो नॉर्मल gpu है है ना, तो वो खरीदने पे डिपेंड करता है कि कितने डिस्प्ले आपको शो करवाने हैं। तो इस वाले gpu में हम चार डिस्प्ले शो करवा सकते हैं, जिसमें से ये एचडीएमआई वाला आपका मेन डिस्प्ले होगा, ठीक है, ये आपका मेन डिस्प्ले होगा, और बाकी तीन हम यहाँ अलग से ऐड कर सकते हैं, बाकी तीन डिस्प्ले पिक्चर, ठीक है, डीपी मीन्स डिस्प्ले पिक्चर यहाँ से हम ऐड कर सकते हैं। ओके, इसके साथ ही साथ हमें यहाँ पे पीसीई इंटरफेस, है ना, पीसीई पीसीआईई इंटरफेस मिलता है, ठीक है, जो कि आपके cpu से कनेक्ट होता है, है ना, जो आपकी cpu की थोड़ी बहुत प्रोसेसिंग को इम्प्रूव करता है। ओके, इसके साथ साथ यहाँ पे आपका दूसरे वाले साइड में पावर कनेक्टर होता है, ओके, जो पावर के लिए यूज होता है। और ये है आपकी difference between CPU and gpu, जो मैंने आपको पहले ही एक्सप्लेन किए थे। ओके, इसके बाद अगर हम देखें तो 2017 में हमारा जो gpu का जो है, gpu का जो मॉडल है, gpu का मॉडल कुछ इस तरीके से था, जिसमें आपके cpu, जो आपकी जो CPU I sorry GPU IC थी, gpu आईसी आपकी यहाँ पे थी, है ना, जो मॉडल हमने अभी पढ़ा। बट उसके बाद 2022 के बाद जो मॉडल आने लगे हैं उसमें कुछ इस तरीके से है हमारा gpu, और अब जो मॉडल आ रहे हैं उसमें कुछ इस तरीके से, sorry let me show you, ठीक है, कुछ इस तरीके से यहाँ पे बना होता है, और आपके यहाँ पे फैन ही फैन होते हैं, ताकि वो gpu, क्योंकि वो हैवी हैवी वाले gpu होते हैं, हैवी लोड वाले gpu होते हैं, तो अच्छे से सारी की सारी आपकी वहाँ की गर्म हवाएं जल्दी की जल्दी निकलते रहें, इसलिए यहाँ पे मल्टीपल्स फैन लगे होते हैं, ठीक है। और जब हम किसी भी gpu को इंटरसेक्ट करते हैं, मतलब उसे छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड करते हैं, छोटे-छोटे पार्ट में उसे तोड़ के देखते हैं अंदर से, तो कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। तो जिसमें सबसे नीचे वाले पार्ट में हमारा होता है कोर, जिसको हम gpu का मदरबोर्ड बोल सकते हैं, है ना, gpu का मदरबोर्ड बोल सकते हैं, जिसमें हम सारी चीजें कनेक्ट करते हैं। उसके ऊपर फिर हमारी लेयर्स होती है, और उन लेयर्स के ऊपर ये है आपका स्टार्टर, जो आपकी फैन को रन करने के लिए हेल्प करता है, ठीक है, ये फैन को रन करने के लिए हेल्प करता है। और सबसे ऊपर में होता है आपका फैन, जो यहाँ से हवाएं लेता है और इस साइड से आउटपुट।